नमस्कार दोस्तों, करवा चौथ की इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। करवा चौथ 2021 किस दिनांक पर पड़ने वाला है, कब होगा, किस दिनांक पर, किस समय पर, पूजा विधि किस प्रकार से पूजा आपको करनी है और अनेक प्रकार की सावधानियां और उसके साथ साथ चांद निकलने का समय क्या होगा करवा चौथ 2021 पर, तो इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, आपसे पीसफुली रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी अभी सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर चालू कर लें, ताकि जब भी नई और लेटेस्ट वीडियो आए तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप ही को मिले। दोस्तों, करवा चौथ की संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपको करवा चौथ 2021 की ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों, करवा चौथ सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार है सभी त्योहारों में, क्योंकि इस दिन सुहागिन औरतें अपने पति के लिए उपवास रखती हैं। स्त्रियां इस दिन पूरे भक्ति भाव के साथ अपने पति के लिए करवा चौथ का व्रत रखती हैं और उनकी लंबी उम्र की कामना भी इस व्रत पर रखी जाती है। करवा चौथ का व्रत सबसे कठिन व्रतों में एक है और अन्न और जल ग्रहण करने के साथ ही इस व्रत का समापन किया जाता है। करवा चौथ का त्यौहार पंचांग के अनुसार 2021 में 24 अक्टूबर 2021 को मनाया जाने वाला है। यह दिनांक 24 अक्टूबर 2021 की दिनांक जो है रविवार को पड़ने वाली है। रविवार को कार्तिक मास की चतुर्थी तिथि को करवा चौथ का त्यौहार मनाया जाने वाला है और चतुर्थी तिथि को करवा चौथ पंचांग के अनुसार 21 अक्टूबर 2021 से हो रहा है। कार्तिक का समान जो है 19 नवंबर 2021 को होगा। तो कार्तिक मास 21 अक्टूबर को शुरू होगा और समाप्त 19 नवंबर को होगा, लेकिन इसमें चतुर्थी तिथि 24 अक्टूबर 2021 की होगी और करवा चौथ का व्रत भी 24 अक्टूबर 2021 को रविवार के दिन ही मनाया जाने वाला है। दोस्तों, सबसे विशेष बात जान लीजिए, करवा चौथ में राहु काल किस समय से किस समय तक पड़ने वाला है। तो पंचांग के अनुसार 24 अक्टूबर 2021 को रविवार को शाम चार बजकर अठारह मिनट पर राहु काल शुरू हो जाएगा और यह काल पाँच बजकर तिरतालीस मिनट पर समाप्त हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा चंद्रमा का गोचर वृषभ राशि में रहने वाला है करवा चौथ 2021 पर। दोस्तों, आप राहु काल का समय करवा चौथ 2021 पर दोबारा से सुन लीजिए। पंचांग के अनुसार 24 अक्टूबर 2021 को रविवार को शाम चार बजकर अठारह मिनट पर राहु काल शुरू हो जाएगा और यह राहु काल चलने वाला है पाँच बजकर तैंतालीस मिनट तक और इस दिन चंद्रमा का गोचर वृषभ राशि में होने वाला है। तो वृषभ राशि को विशेष सावधानियां बरतने की आवश्यकता है करवा चौथ 2021 पर। और अब सबसे महत्वपूर्ण बात आती है करवा चौथ पर चंद्रमा उदय होने का समय। चंद्रमा उदय 24 अक्टूबर 2021 पर करवा चौथ रविवार की रात्रि आठ बजकर सात मिनट पर चंद्रमा शुरू हो जाएगा। दोस्तों, चंद्रमा का सरफेस यानी क्षितिज पर आने का समय होगा आठ बजकर सात मिनट, लेकिन आपको चंद्रमा का अवश्य ही नौ बजे तक इंतज़ार करना पड़ेगा ताकि चंद्रमा ऊपर आ जाए और आप अपनी पूजा को संपन्न कर सकें। तो इस प्रकार से आठ बजकर सात मिनट पर चंद्रमा का उदय होगा, लेकिन यह लगभग नौ बजे तक आपको आपके घर की छत से या आपके घर के नीचे मैदान, पार्क या सड़क से आपको दिखाई दे जाएगा। तो आठ बजकर सात मिनट पर चंद्रमा उदय का समय होने वाला है, लेकिन आप नौ बजे तक चंद्रमा निकलने का अवश्य ही इंतज़ार करें। तो दोस्तों, इस वीडियो पर इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। करवा चौथ 2021 की इस वीडियो को आप प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य ही कीजिएगा ताकि आपके दोस्तों रिश्तेदारों की भी मदद हो सके। तो इस वीडियो पर आने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Please subscribe, like and share.